के आदेसवर एकेडमी में संदिग्द अवस्था में हुए छात्र की मौत कुछ 24 घंटे बीच जाने के बाद भी पुलिस कोई कारवाई करती नजर नहीं आ रही है और अभी तक मौत का कारण अज्याद बताया जा रहा है दरसल सहर के आडवाल में स्थित आदेसवर एकेडमी में कल सुबन नवी के छात्र डी ज्यान प्रसांट की पंके से लटकती हुई लाच मिली थी कल स्कूल प्रबंदक द्वारा इसकी सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने फारेंसिक टीम की मदद से चानविन सुरू कर दी हाला कि पुलिस प्रथम द्रिष्टिया इसे आत्महत्या बताया लेकिन बच्चों का कहना है कि मृत्त ज्यान प्रसांट पढ़ाई में होनहार था और उसकी मौत कई सवालों को खड़ी कर रही है गौतलब है कि मामले को चोबिस घंटे बीच चुके हैं उसके बाद भी पुलिस ने ना ही कुछ चात्र से पूस्ताच की है और ना ही संस्थान के प्रबंदध से पूस्ताच की है और ना ही परिजनों से पूस्ताच की है अब तो पुलिस के उपर भी सवाल उटने लगे हैं कि आखिये पुलिस कारवाई क्यों नहीं करती नजर आ रही है एक्स्प्रेस रिपोर्टर आज़े दोस्ति वारी